Welcome back to IndianSoldier1 guys. आज है ट्यूसडे 18th मई। आज एक तरह से फेस्टिवल है इंडिया के अंदर जिसका नाम है battlegrounds mobile india. सुबह से इतनी फनी मीम्स देख रहा हूं मैं BGMI को लेकर। लोग कह रहे हैं भाई 14 साल बाद श्री राम वापस आ रहे हैं अपने घर, दिए जलाओ आज रात को। battlegrounds mobile india की प्री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुकी हैं। I know 99% जनता इसको प्री रजिस्टर ऑलरेडी कर चुकी है वीडियो देखने से पहले। कोई हमारा भूला भटका भाई अगर अभी सो के उठा है शाम को तो प्री रजिस्ट्रेशन कर लेना। गूगल प्ले स्टोर के ऊपर प्री रजिस्ट्रेशन एक्टिव हो चुकी हैं। और इसके रिगार्डिंग एक तो इनके ऑफिशियल यूट्यूब पेज के ऊपर एक ट्रेलर भी आया जिसमें अरशद वारसी और बाकी स्ट्रीमर्स भी हैं, विच इज़ ऑसम। आप देख सकते हो उसको जाके। एंड यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं बताना चाहता था आपको। अनरियल इंजन 4 पे एक तो यहाँ पे मेंशन है, गेम बनी है। मिनिमम स्पेक्स भी आ गए हैं यहाँ पे। <laughs> Battlegrounds Mobile India recommended system requirements, Android 5.1.1, बाबा आदम के ज़माने का एंड्रॉयड भी सपोर्टेड है और above, and at least two G B of RAM. I think भाई ये गेम हर पुराने से पुराने एंड्रॉयड फ़ोन के ऊपर भी काम करने वाली है। तो टू जी बी रैम भाई इतनी तगड़ी ऑप्टिमाइजेशन होने वाली है इस गेम की, विच इज़ ऑसम। एक थोड़ा सा बमर ये है कि iOS devices के लिए अभी तक कुछ नहीं पता कि प्री रजिस्ट्रेशन कब होंगे या सीधा लॉन्च हो गया iOS devices पे, एंड इसकी एग्जैक्ट रिलीज डेट का नहीं पता जहाँ तक मुझे पता है। उस उस ट्रेलर के अंदर जो अरशद वारसी वाला ट्रेलर, उसके अंदर इसके वो भी दिखाए गए हैं फ्री गुडीज़ वगैरह, तो वो भी चेकआउट कर सकते हो। कितने एक्साइटेड हो इसके लिए नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। I am pretty excited and already I have pre registered. और इसके बाद अब बात करते हैं कल हुए PlayStation 5 के प्री ऑर्डर्स को लेकर। बहुत लोग सैड हैं, बहुत लोग बहुत सारे कमेंट्स कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। एंड uh, कल 1 बजे के आसपास मेरी टेक खुराना से बात हुई थी, वो भी प्री ऑर्डर करने की कोशिश कर रहा था बट uh, नहीं हो पाया उसका भी कोई भी ऑर्डर सक्सेसफुल। अलग अलग वेबसाइट्स पे उसने भी ट्राई करा, live he was live streaming. And तीन बजे के आसपास उसने एक पोल करवाया और मैं यही पोल करवाने की सोच रहा था अपने चैनल के ऊपर, but kudos to Tech Khurana. Question of the day उसने पूछ, कल पूछा था किसी का PS5 successful हुआ, twenty one percent people said हो गया एंड एटी परसेंट पीपल सेड नहीं हुआ। तो ये पोल अपने आप में शो करता है कि कितना कम स्टॉक था। एंड टू बी ऑनेस्ट मैं पर्सनली सोच के बैठा हुआ था कि इस बारी काफ़ी अच्छा स्टॉक आएगा बिकॉज सिक्सटी फोर्टी का रेशियो हो सकता है, मतलब sixty percent people will get PlayStation 5, forty percent हो सकता है रह जाएं। बट यहाँ तो सिनेरियो पूरा उल्टा ही दिख रहा है। यहाँ पे तो एट्टी परसेंट लोगों को मिला ही नहीं, मतलब हर दस में से सिर्फ दो दो सक्सेसफुल ऑर्डर प्लेस हो पाए। अब यार देखो, मैं यहाँ पे अब आपको कोई दिलासा विलासा नहीं दूंगा, मुझे पता है भाई बहुत बुरा लगता है। एट्टी परसेंट जनता इस समय लाइक they are saddened कि भाई हमारा नहीं हो पाया PlayStation 5 pre order, और बुरा लगना भी चाहिए भाई, तुम लोग कितने टाइम से वेट कर रहे थे, सुबह से बैठे होगे, बारह बजे जैसे ही सारे टैब्स खोल के बैठे होगे, जैसे ही बारह बजे होंगे तुम लोगों ने ऑर्डर करने की कोशिश की होगी। कई लोग किसी स्टेज पे जाके जैसे कार्ट में ऐड कर दिया या फिर पेमेंट पेज पे पहुंच गए, वहाँ जाके ऑर्डर कैंसिल हो जाना, या फिर ऑर्डर प्रोसेस होने के बाद कैंसिल हो जाना, और रिलायंस डिजिटल वालों का <laughs> ऑर्डर प्लेस होने के बाद कैंसिल हो जाना जैसे मेरा हुआ था, तो भाई बहुत बुरा लगता है। I know this is sad, but कोई बात नहीं, अब अब यार वेट तो करना पड़ेगा। लेकिन मैं यहाँ पे एक फैक्ट रखना चाहता हूँ and this fact might ease your pain.
ये वैसे पेन किलर नहीं है, but I still want to share this fact, and this fact is कि क्या आप लोगों को ये याद है या ये याद है या ये या ये या ये? अब यार ये सारी मैं फ़ोटोज़ आपको क्यों दिखा रहा हूँ, ये स्पेशल एडिशंस क्यों दिखा रहा हूँ गेम्स के जो PlayStation 4 के साथ आए थे? इसका रीज़न ये है कि यार PlayStation 5 बहुत अच्छा कंसोल है, Xbox Series X बहुत अच्छा कंसोल है, लेकिन एट this stage आज 2021 मई के अंदर ये दोनों ही कंसोल्स पे ऐसी कोई गेम नहीं आई जो इन कंसोल्स को डिफाइन कर सके अभी तक। PlayStation 5 अगर आपके पास है, अगर आप PlayStation 5 बाय कर चुके हो या करने वाले हो, ऑलरेडी आपका प्री ऑर्डर हो चुका है, तो उसके ऊपर आप बहुत सारी गेम्स जैसे कि स्पाइडरमैन, माइल्स मोरालेस, रिटर्नल और रेजिडेंट ईवल 8 विलेज, ऐसी गेम्स आप खेल सकते हो। Definitely these are very good games. लेकिन ये जो मैंने आपको गेम्स दिखाई, शायद तुम लोगों को याद ना हो, 2015 में इंडिया के अंदर उस गेम का इतना क्रेज़ नहीं था, बट ब्लडबॉर्न जब रिलीज़ हुई थी ना भाई, यूएसए के अंदर स्टॉक्स खाली हो गए थे, शेल्फ्स खाली हो गए थे PlayStation 4 के, because people wanted to play Bloodborne. वो गेम के लिए लोगों ने PlayStation 4 परचेज करा था। अभी आप लोग PlayStation 5 परचेज कर रहे हो स्पाइडरमैन, रिटर्नल, रेजिडेंट ईवल खेलने के लिए, बट अभी तक वो गेम्स नहीं आई जिस गेम के लिए लोग पचास हज़ार रुपये का PlayStation 5 परचेज करें। एंड मेरे ख्याल से जब ब्लडबॉर्न आई थी उसके बाद नेक्स्ट ईयर 2016 में it again happened when Uncharted 4 A Thief's End was released. Uncharted 4 भी अपने आप में कितनी बड़ी गेम थी कि उसके लिए लोगों ने PlayStation 4 खरीदा। Then 2017 में Horizon Zero Dawn, 2018 में you guys know it very well, नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना मैं किस गेम की बात कर रहा हूँ। 2018 में एक गेम नहीं, बहुत सारी ऐसी गेम्स आई थी। तो मेरा कहने का मेन मतलब ये है कि अभी तक PlayStation 5 पे वो वाली गेम्स नहीं आई हैं जिसके लिए आप PlayStation 5 परचेज करो। एंड ऐसा बहुत लोगों ने मेरे को एक डेढ़ साल पहले कमेंट करके भी बोला था कि वासव भाई, हमने गॉड ऑफ वॉर के लिए, हमने रेड डेड रिडेम्पशन 2 के लिए, हमने स्पाइडरमैन के लिए, हमने होराइजन जीरो डॉन के लिए PlayStation 4 खरीदा। इंडिविजुअली इन इन गेम्स के लिए लोगों ने PlayStation 4 खरीदे and then they end up playing you know other games as well. जो गॉड ऑफ वॉर का दीवाना था भाई, उसने सिर्फ गॉड ऑफ वॉर खेलने के लिए PlayStation 4 परचेज करा, उससे पहले नहीं करा because he thought कि यार उससे पहले उसके लिए वर्थ इट नहीं था। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि PlayStation 5 वर्थ इट नहीं है अभी या अभी कोई फ़ायदा नहीं है। अभी डेफिनेटली यार उस पर बहुत अच्छी अच्छी गेम्स हैं, हैप्टिक फीडबैक जैसी टेक्नोलॉजीज़ को उसमें इंप्लीमेंट करा हुआ है और साथ में बैकवर्ड्स कंपैटिबिलिटी, बहुत सारे अच्छे फीचर्स हैं। बट स्टिल PlayStation 5 या Xbox Series X भी अभी उस स्टेज पे नहीं है। वो वाली गेम्स मेरे ख्याल से नेक्स्ट ईयर से आनी शुरू हो जाएंगी with the launch of God of War Ragnarok और may be Horizon Forbidden West.
वो वो गेम्स होंगी जिसके लिए लोग PlayStation 5 परचेज करेंगे। अभी लोग PlayStation 5 परचेज कर रहे हैं टू प्ले अदर गेम्स। तो ये बात मैंने सिर्फ इसलिए समझाई कि यार अभी अगर PlayStation 5 तुम्हें नहीं मिला है तो इट्स ओके, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन हाँ, अगर अभी God of War Ragnarok release होने वाली होती या हो चुकी होती तो मैं तुम्हें डेफिनेटली कहता कि भाई ज़मीन फाड़ के या छत खोद के या जो भी है कहीं ना कहीं से PlayStation 5 लेके आओ इस गेम को खेलने के लिए। सो, अगर तुम इस बात से एग्री करते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। And guys, like target for this video is again 2500 likes, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर ठोक देना। एंड E3 2021 का पेज मैंने क्यों खोला हुआ है I don't know, मैं जैसे ऐसे चेकआउट कर रहा था। और हाँ, E3 2021 से याद आया मेरे को, सुसाइड स्क्वाड के बारे में भी एक आधी आर्टिकल्स आ रहे हैं कि सुसाइड स्क्वाड का भी जल्दी अनाउंसमेंट हो सकता है, बट I guess कि वो E3 2021 में ही हमें उसके बारे में ज़्यादा पता चलेगा। एंड रिगार्डिंग PlayStation 5 एक और चीज़ मैं यहाँ पे शेयर करना चाहता हूँ, विच इज़ ये सोनी CEO जिम रायन की ही स्टेटमेंट है 4-5 दिन पुरानी, कि they are ramping up the production in summer. तो अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन मेरे से ये पूछा जा रहा है कि भाई अब कब आएगा नेक्स्ट रीस्टॉक PlayStation 5 का? तो भाई नेक्स्ट रीस्टॉक PlayStation 5 का कब आएगा किसी को भी नहीं पता। अभी नई नई you know articles आने शुरू हो जाएंगे, लोग अपनी स्पेकुलेशंस लगाने शुरू हो जाएंगे कि जून में आएगा, जुलाई में आएगा, नो बडी नोज। हो सकता है जल्दी आ जाए, हो सकता है जैसे अब जनवरी के बाद अब आया है, ठीक है, अब प्री रजिस्ट्रेशन हुई है 4-5 महीने बाद, तो हो सकता है दोबारा से इतना टाइम लगे, लेकिन अब चांसेस कम है इतने टाइम के। अब जो भी होगा 1-2 महीने के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइज हैव पेशेंस। मुझे पता है बहुत सारी जो वेबसाइट्स हैं जो बंडल बंडल करके ऐसे बेच रही थी, 50,000 रुपये का कंसोल 80,000 रुपये का बेच रही हैं विद, मतलब आपको गेम्स वगैरह खरीदनी पड़ेंगी, तो ऐसे बंडल्स में पैसे मत इन्वेस्ट करना कि 50,000 रुपये का कुछ वेबसाइट्स पे 50,000 का मिल रहा था एंड then 80,000 रुपये का उसमें 30,000 रुपये की गेम्स बंडल इन कर दी, then you have to buy that whole combo pack. तो वो मत करना यार, that is totally like not worth it. तो uh, कोई बात नहीं, अगर तुम्हारा PlayStation 5 अभी नहीं भी ऑर्डर हुआ, wait for a month और टू, आपको भी PlayStation 5 मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। एंड सुसाइड स्क्वाड के बारे में I am pretty excited. E3 2021 में आप कौन सी गेम देखना चाहते हो, which you want to see that game announce, या उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हो। पर्सनली मैं Hogwarts Legacy and Suicide Squad, इन दोनों के बारे में I am pretty excited के E3 2021 में या इसी के आसपास हमें इन दोनों गेम्स के बारे में कुछ ना कुछ तो देखने को ज़रूर मिलेगा। बाकी भाई लाइक कर देना वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं ऐसी एक और ज़बरदस्त वीडियो में बहुत जल्दी। तब तक take care and bye bye.